सो हेलो है नमस्कार everyone and welcome back to once again आपके अपने यूट्यूब चैनल Students Buzz में। सो गाइज, आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूं HBTU Kanpur के कॉलेज रिव्यू के बारे में। जैसे कि ये कॉलेज कैसा है और बहुत से स्टूडेंट्स को इसको लेकर कन्फ्यूजन होता है कि क्या मैं NIT join करूं या फिर HBTU join करूं, और बहुत से स्टूडेंट्स को इसके कोर्सेस के अकॉर्डिंग भी यहाँ पे बहुत सारे कन्फ्यूजन होते हैं। सो गाइज, इस वीडियो में मैं बेसिकली आपको बता दूं कि किन किन चीज़ों के बारे में कवर करने वाला हूँ। सो जैसा कि गाइज आप लोग जानते हैं कि HBTU जो कि पहले HBTI के नाम से फेमस था, तो इसके रिगार्डिंग यानी कि जो इसका एडमिशन प्रोसेस है वो कब से स्टार्ट होगा और JEE mains का इसका प्रीवियस ईयर का कट ऑफ क्या था और इसका प्लेसमेंट कैसा है, इसका फी स्ट्रक्चर कैसा है, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कब से स्टार्ट होगा, कब बंद होगा, इन सभी चीज़ों को इस वीडियो में मैं स्टेप बाय स्टेप करके देखने वाला हूं और आपसे डिस्कस करने वाला हूं। सो प्लीज़ गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए। चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और गाइज आपको यहाँ पे बता दूँ कि इसमें बहुत सारे तमाम रिजर्वेशन प्रोसेस भी होते हैं, ठीक है। सो जैसे कि बहुत से जो अदर स्टेट के स्टूडेंट हैं यानी कि यूपी के जो बाहर के स्टूडेंट्स हैं, तो उनका सीट क्राइटेरिया यानी यहाँ पे कैसे होता है, तो उनके रिगार्डिंग भी मैं यहाँ पे आगे डिस्कस करने वाला हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक बने रहिए, जिससे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके इस यूनिवर्सिटी के बारे में। सबसे पहले यदि हम बात करें HBTU, जो कि हरकोर्ट बटलर टेक्निकल यूनिवर्सिटी के नाम से बहुत ही फेमस कानपुर में, उत्तर प्रदेश में ये यूनिवर्सिटी है, जो कि पहले HBTI हुआ करता था। सो गाइज आपको बता दूं कि 2016 में इसको यानी कि जो उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट है इसको एक यूनिवर्सिटी का रूप दे दिया है, यूनिवर्सिटी के रूप में स्टेब्लिश कर दी। सो गाइज यदि हम बात करें HBTU के ओवरऑल यानी कि यूनिवर्सिटी कैटेगरी में NIRF ranking 2020 के बारे में, सो इसका जो ओवरऑल यूनिवर्सिटी रैंकिंग था वो था 166। और गाइज यदि हम बात करें HBTU में कौन कौन सी ब्रांचेज अवेलेबल हैं और उनमें एडमिशन आपका किसके बेसिस पे होता है। सो गाइज आप में से बहुत से लोग जानते होंगे कि इसका जो एडमिशन है वो आपके JEE mains यानी कि ज्वाइंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन के मार्क्स के बेसिस पे होता है। एंड गाइज यदि हम बात करें HBTU में कौन कौन सी ब्रांचेज अवेलेबल हैं यानी कि प्रेजेंट मोमेंट पे बीटेक के लिए इसमें कौन कौन सी ब्रांचेस हैं। सो गाइज आपको बताना चाहूँगा कि इसमें टोटल इस समय 11 ब्रांचेज हैं, यानी कि आपका जो बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी में biochemical engineering, chemical engineering, electrical engineering, computer and science engineering, information technology, electronics engineering और आपका सिविल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल इंजीनियरिंग और भी यानी कि केमिकल के अंदर इसके टोटल 6 ब्रांचेज अवेलेबल हैं, यानी कि specially chemical engineering. So guys यदि हम बात करें HBTU में 2020 में कितनी कितनी सीटें अवेलेबल हैं पर ब्रांचेज में, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टोटल पर ब्रांचेज में 78 सीटें अवेलेबल हैं, जिसमें 75 सीटें आपका EWS यानी कि EWS के थ्रू होता है और आपका फी वेवियर यानी कि जो आपका उसमें काउंसलिंग के दौरान आपको जो स्कॉलरशिप प्रोवाइड की जाती है फी वेवियर के थ्रू, सो उसमें पर ब्रांचेज में 3 सीटें अवेलेबल हैं। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका जो स्कूल ऑफ टेक्नोलॉजी है यानी कि केमिकल टेक्नोलॉजी में टोटल 7 ब्रांचेज अवेलेबल है। यहाँ पे आप देख सकते हैं biochemical engineering, chemical engineering, food technology, leather technology, oil technology, plastic technology and paint technology समेत यहाँ पे टोटल 13 ब्रांचेज अवेलेबल हैं। हम बात करें HBTU में बीटेक प्रोग्राम से अंतर्गत इसका जो एडमिशन प्रोसेस है उसके लिए रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट होगा। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके ऑफिशियल सर्कुलर यानी कि गाइडलाइंस के अनुसार सितंबर के 4th weeks यानी कि जो सितंबर तो आ चुका है, सो इसके 4th week से इसके लिए आपका जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो स्टार्ट होने वाला है। और गाइस यहाँ पे आपको बता दूँ कि इसका जो मेरिट लिस्ट बनेगा वो टोटल JEE mains के बेस पे ही बनेगा। एंड गाइज यदि हम बात करें कि HBTU में यदि आप बीटेक के लिए वहाँ पे रजिस्टर करते हो तो उसके दौरान आपका कितना फीस लगेगा रजिस्ट्रेशन के दौरान। सो रजिस्ट्रेशन के रूप में तो आपका फीस जो है वो टोटल 2000 रुपये है, यानी कि आपका जो 2000 रुपये है ये आपको नॉन रिफंडेबल है, यानी कि आपका रिफंड नहीं किया जाएगा। बाकी टोटल फीस OBC और जनरल कैटेगरी के लिए 22,000, SC ST physical handicapped category के लिए 14,000 रुपये है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। एंड गाइस यदि हम बात करें HBTU में जो बीटेक एडमिशन के लिए सीट्स के लिए इसका रिजर्वेशन प्रोसेस कैसा है, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हम बात कर रहे हैं स्पेशली यूपी के कैंडिडेट के लिए। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि SC category के लिए 21% सीटें और ST category के लिए 2% और OBC यानी कि अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए 27% सीटें रिजर्व हैं। एंड गाइस यदि हम बात करें यदि आपके घर में कोई भी फ्रीडम फाइटर रह चुका है सो उनके लिए 2% सीटें रिजर्व हैं। यूपी के कैंडिडेट के लिए यहाँ पे मैं स्पेशली बात कर रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फिजिकल हैंडीकैप्ड कैंडिडेट के लिए या फिर डिसेबल्ड पर्सन के लिए 5% सीटें रिजर्व हैं और गर्ल्स कैटेगरी के लिए यानी कि यूपी की जितनी भी गर्ल्स हैं उनके लिए यहाँ पे 20% सीटें रिजर्व हैं HBTU में बीटेक के लिए। सो गाइस यदि हम बात करें HBTU BTech का जो फर्स्ट ईयर का फीस है वो कितना है, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे कि ओवरऑल इसका जो फीस है फर्स्ट ईयर के लिए 1,35,000 रुपये है। सो गाइस यहाँ पे अब हम बात करने वाले हैं सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर्स के बारे में, यानी कि जो आपका JEE mains का रैंक प्रीवियस ईयर का वो कितना था पर कास्ट के लिए और ब्रांचेज के लिए। और यहाँ पे आपको यह भी बताऊंगा कि इसका जो प्लेसमेंट था वो बहुत ही इस बार पूरे रिकॉर्ड तोड़ दिया है। सो आइए स्टेप बाय स्टेप करके उसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। यदि हम प्रीवियस ईयर के इसके प्लेसमेंट्स की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो प्रीवियस ईयर यानी कि 2018-19 में इसका जो मैक्सिमम यानी कि हाईएस्ट पैकेज गया था वो था 37 लाख पर एनम और 2017-18 में 17.5 लाख पर एनम एंड 2016-17 में इसका जो मैक्सिमम हाईएस्ट प्लेसमेंट गया था वो था 10 लाख। सो गाइस यदि हम बात करें इस ईयर का जो इसका हाईएस्ट प्लेसमेंट गया था तो उसका जो हाईएस्ट प्लेसमेंट गया था वो था 60 लाख रुपये। सो गाइस यदि हम बात करें HBTU का जो प्रीवियस ईयर का JEE mains का ऑफिशियल कट ऑफ था, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं जनरल एंड OBC category के लिए बीटेक के लिए यदि हम बात करें कंप्यूटर साइंस में, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जनरल कैटेगरी का जो कट ऑफ था, यहाँ पे हम ओवरऑल रैंकिंग की बात कर रहे हैं भाई, आप समझ लेना यहाँ पे अच्छे तरीके से, ओके।
सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो जनरल कैटेगरी का था CS में 2000 से लगभग 13,000 के बीच में, OBC के लिए 14,000 से 23,000 के। गाइस यदि हम बात करें IT के लिए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जनरल कैटेगरी के लिए 13,000 से 16,000 के बीच में, OBC के लिए 24,000 से 25,000 के बीच में। और गाइस यदि हम बात करें इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के लिए, सो इसमें आपका जो जनरल कैटेगरी का जो प्रीवियस ईयर का कट ऑफ था वो था 14,000 से 20,000 के बीच में, OBC category के लिए 24,500 से 31,800। बात करें इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के लिए, सो OBC category के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो 26,000 से 30,000 के बीच में यदि आपका प्रीवियस ईयर का रैंक था, सो यहाँ पे आसानी से मिल गया था इलेक्ट्रॉनिक्स। और जनरल कैटेगरी की बात करूँ तो यहाँ पे 15,000 से 19,000 के बीच में। मैकेनिकल इंजीनियरिंग की ब्रांच की बात करूँ तो यहाँ पे जनरल कैटेगरी के लिए 15,800 से 23,700, OBC category के लिए बात करूँ तो 28,000 से 34,000। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो जो मेन ब्रांचेज था मैंने उनका यहाँ पे आपको अच्छी तरीके से जो प्रीवियस ईयर का JEE mains का कट ऑफ था अच्छी तरीके से आपको यहाँ पे मेंशन कर दिया है। एंड गाइस यहाँ पे आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि यदि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप वहाँ से जाकर सिंपली ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आप टेलीग्राम ग्रुप पर जाकर सिंपली सर्च कर सकते हैं Students Buzz, वहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। सो गाइस यदि हम बात करें कि यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स इसको लेकर कन्फ्यूजन में रहते हैं कि NIT versus HBTU में से कौन सा बेस्ट है। सो गाइस अपने अपने जगह तो दोनों कॉलेजेस बेस्ट हैं अपने अपने लेवल पे, लेकिन यदि हम बात करें कि यदि आपको टॉप NITs में कोई ब्रांचेज मिल रहा है या फिर आपको HBTU में कोई टॉप ब्रांचेज मिल रहा है, सो यहाँ पे अकॉर्डिंग टू मी और मेरे बहुत से जैसे फ्रेंड्स हैं उनके अकॉर्डिंग यदि मैं बात करूँ सो आपको जो टॉप ब्रांचेज हैं उसको ज़्यादा फोकस करना चाहिए। यदि आपको NITs की जो लोअर कॉलेजेज हैं सो उसमें आपको टॉप ब्रांचेज मिल रहा है और HBTU में यदि आपको मिल रहा है टॉप लेवल की ब्रांच, सो मुझे तो मेरे अकॉर्डिंग तो HBTU में ही आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना चाहिए टॉप लेवल की branches. So thank you so much guys for watching and please channel पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को जरूर शेयर कीजिए, लाइक भी कर दीजिएगा। Thank you so much guys once again.